दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Plant Taxonomy के टर्मिनोलॉजी से जुड़े हुए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे और हमारा आज का टॉपिक है Leaf। तो आज के इस वीडियो में पहले हम जानेंगे कि Leaf होता क्या है, Leaf के कितने पार्ट होते हैं और Leaf बेयरिंग क्या होता है, और इसी के साथ साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक Phyllotaxy को भी डिस्कस करेंगे। और ये हमारा Leaf से जुड़ा हुआ फर्स्ट पार्ट होगा और Leaf से बचे हुए बाकी जितने भी टर्मिनोलॉजी है उन्हें हम अगले सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि Leaf होता क्या है। The leaf is green flat expanded lateral appendages which is borne at node and bear a bud in its axil. तो Leaf जो होता है पौधे का हरा चपटा और फैलने वाला लेटरल अपेंडेजेस होता है जो कि तने के नोड पर उत्पन्न होता है। इसकी जो ओरिजिन होती है वो एक्सोजीनस होती है, यानी कि इसका जो निर्माण होता है वह सूट एपिक्स के प्रीमोर्डियम सेल से होता है। और जो पत्तियां होती हैं उनमें वृद्धि एक्रोपिटल मैनर में होता है, यानी कि जो पुरानी पत्तियां होती हैं वो नीचे की ओर होती हैं और जो नई पत्तियां होती हैं वो ऊपर की ओर होती हैं। सभी ग्रीन फोटोसिंथेटिक Leaf को एक साथ मिलाकर फोलिएज कहा जाता है। किसी भी एक Leaf के थ्री पार्ट होते हैं, पहला है Leaf बेस, दूसरा है पेटियोल और तीसरा है Leaf लैमिना। आइए डायग्राम में हम देखते हैं कि ये तीनों पार्ट कहाँ-कहाँ दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको Leaf के तीनों पार्ट दिखाई देंगे। ये नीचे वाला जो पार्ट है ये है Leaf बेस, ठीक है, ये है पेटियोल और तीसरा ये जो पार्ट है ये है Leaf लैमिना। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि Leaf बेस होता क्या है। तो Leaf बेस जो होता है वो सबसे लोअर पार्ट होता है जो कि ब्रांच से या फिर स्टेम से जुड़ता है। कभी-कभी Leaf बेस में आपको वेरिएशन यानी कि विभिन्नताएं देखने को मिलती है और ये विभिन्नताएं दो तरह की होती है, एक है पल्विनेट Leaf बेस और दूसरा है सीटिंग Leaf बेस। तो पल्विनेट टाइप का जो Leaf बेस होता है वो आपको लेगुमिनेसी फैमिली में देखने को मिलता है। तो इसमें होता क्या है कि जो Leaf बेस होते हैं वो फूल जाते हैं और ऐसे फूले हुए Leaf बेस को हम बोलते हैं पल्विनेट Leaf बेस। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं यहाँ पर आपको पल्विनेट Leaf बेस दिखाई देगा जो कि फूला हुआ पार्ट है। तो पल्विनेट Leaf बेस आप मैंगो में या फिर मिमोसा जिसे आप छुई मुई के नाम से जानते हैं इनमें भी देख सकते हैं। इसके बाद है सीटिंग Leaf बेस। तो ग्रासेज में और ढेर सारे मोनोकॉट्स में इस प्रकार का Leaf बेस देखने को मिलता है। तो इसमें होता क्या है कि जो Leaf बेस है वो स्टेम के चारों ओर एक तरह से इन्वेलप लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, इस कारण इसे हम सीटिंग Leaf बेस कहते हैं। तो सीटिंग Leaf बेस क्या करता है, इंटरकैलरी जो मेरिस्टेम है उसको प्रोटेक्ट करता है।
चलते हैं Leaf के सेकंड पार्ट की ओर, जो कि है Leaf पेटियोल, जिसे हम मीजोपोडियम भी कहते हैं। तो Leaf का जो स्टाल्क होता है, यानी कि Leaf की जो डंठल होती है, उसी को हम Leaf पेटियोल कहते हैं। और ये जो स्ट्रक्चर होता है ये सिलेंड्रिकल या फिर सब सिलेंड्रिकल होता है और ये Leaf लैमिना को Leaf बेस से जोड़ता है। यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट टर्म बता दें, क्योंकि जब आप टैक्सोनॉमी पढ़ेंगे तो वो टर्म आपको देखने को मिलेगा। यदि पत्ती में यानी कि Leaf में पेटियोल पाया जाता है तो ऐसे Leaf को हम बोलते हैं पेटियोलेट, और यदि Leaf में आपको पेटियोल नहीं दिखाई देता तो ऐसे Leaf को हम बोलते हैं सेसाइल। तो याद रखिएगा, अगर Leaf में पेटियोल प्रेजेंट है तो उसे हम बोलेंगे पेटियोलेट, और यदि नहीं है तो उसे हम बोलेंगे सेसाइल। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, डायग्राम में आपको पेटियोलेट और सेसाइल Leaf देखने को मिलेंगे। सेसाइल Leaf आपको कैलोट्रोपिस प्रोसेरा यानी कि मदार में देखने को मिलता है। तो आप सभी मदार के पत्तियों में देखिएगा, उसमें आपको स्टाल्क दिखाई नहीं देगा। आइए चलते हैं Leaf के थर्ड पार्ट की ओर, जो कि है लेमिना, जिसे हम एपीपोडियम भी कहते हैं। तो पत्ती में आप जो ग्रीन वाला पार्ट देखते हैं और जो फैला हुआ पार्ट है वही कहलाता है Leaf लैमिना, और इसका काम होता है फोटोसिंथेसिस करना और ट्रांसपीरेशन करना। आइए चलते हैं अगले टॉपिक पर, जो कि है बियरिंग ऑफ Leaf, यानी कि पत्तियां जो है वो ब्रांच पर या फिर स्टेम पर कहाँ पाई जाती हैं। तो बियरिंग ऑफ Leaf की बेसिस पर देखें तो ये फोर टाइप के होते हैं। पहला है रेडिकल, दूसरा है Cauline, तीसरा है Ramal और लास्ट है Cauline एंड Ramal. तो सबसे पहले हम बात करते हैं रेडिकल की। तो जब Leaf जो होता है वह केवल रिड्यूस अंडरग्राउंड स्टेम के ऊपर निकलता है तो उसे हम बोलते हैं रेडिकल। तो जैसा कि आपने ओनियन या फिर रेडिश, गार्लिक इत्यादि में देखा होगा। तो जब अंडरग्राउंड वाले पार्ट से Leaf निकलता है तो उसे हम बोलते हैं रेडिकल। अगला है Cauline. तो Cauline क्या होता है? The leaves which are borne by the main stem only, यानी कि ऐसी पत्तियां जो कि केवल मेन तने पर पाई जाती हैं उन्हें हम बोलते हैं Cauline. जैसा कि आपने पाम में देखा होगा या फिर साइकस में देखा होगा। अगला है Ramal. तो Ramal क्या होता है? तो इसमें जो Leaf होती है ये केवल ब्रांचेस पर होती हैं, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। बियरिंग ऑफ Leaf का जो लास्ट टाइप है वो है Cauline एंड Ramal. तो जब पत्तियां मेन स्टेम के साथ साथ लेटरल ब्रांचेस पे भी पाई जाती हैं तो उन्हें हम बोलते हैं Cauline एंड Ramal. तो आपने जनरली मैंगो में या नॉर्मल आप जितने भी पौधों को देखते हैं उनमें आपको Cauline एंड Ramal टाइप का ही दिखाई देता है। तो इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। चलते हैं Leaf से जुड़े हुए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर, जो कि है Phyllotaxy. तो Phyllotaxy दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। फाइलॉन, फाइलॉन का मतलब होता है Leaf और टैक्सी मतलब होता है अरेंजमेंट, यानी कि जो स्टेम है उस स्टेम पर जो पत्तियां हैं वह किस अरेंजमेंट में पाई जा रही हैं उसी को हम कहते हैं Phyllotaxy. तो स्टेम पर पत्तियों का जो अरेंजमेंट होता है वो थ्री टाइप का होता है। पहला अल्टरनेट, दूसरा है अपोजिट और तीसरा है वर्ल्ड। तो सबसे पहला अरेंजमेंट है अल्टरनेट। तो इसमें क्या होता है कि प्रत्येक नोड पर एक सिंगल Leaf पाया जाता है। तो अल्टरनेट जो होता है ये फोर टाइप का होता है। तो सबसे पहला है डायस्टिकियस, जिसे हम टू रैंक्ड भी कहते हैं। तो इसमें होता क्या है कि फर्स्ट Leaf के ऊपर थर्ड Leaf पाया जाता है और आप इनके बीच केवल एक ही स्पाइरल अरेंजमेंट देखेंगे। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि फर्स्ट Leaf के ऊपर थर्ड Leaf प्रेजेंट है। इसके बाद अगला जो टाइप है वो है ट्राइस्टिकियस या फिर थ्री रैंक्ड। तो इसमें क्या होता है कि जो फोर्थ नंबर की Leaf होती है वो फर्स्ट नंबर के Leaf के ऊपर पाई जाती है और इनके मध्य भी एक ही स्पाइरल अरेंजमेंट पाया जाता है। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट Leaf के ऊपर फोर्थ Leaf पाया जाता है। अगला है पेंटास्टिकियस या फिर फाइव रैंक्ड। तो इस प्रकार के अल्टरनेट अरेंजमेंट में फर्स्ट Leaf के ऊपर जो सिक्स नंबर का Leaf है वो पाया जाता है और इसमें आपको दो स्पाइरल देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं कि फर्स्ट Leaf के ऊपर आपको सिक्स नंबर का Leaf दिखाई देगा और यहाँ पर आपको दो स्पाइरल अरेंजमेंट भी देखने को मिल रहे हैं। अगला है ऑस्टोस्टिकियस या फिर सिक्स रैंक्ड Leaf. इस प्रकार के Leaf में पहले वाले Leaf के ऊपर आपको नौवें नंबर का Leaf दिखाई देगा और इसमें आपको थ्री स्पाइरल अरेंजमेंट दिखाई देंगे, जैसा कि आप पपाया में देखे होंगे। आइए चलते हैं Leaf अरेंजमेंट के अगले टाइप की ओर, जो कि है सेकंड टाइप अपोजिट Leaf. तो इसमें क्या होता है कि एक ही नोड पर आपको दो Leaf दिखाई देते हैं और दोनों ही Leaf एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो अपोजिट Leaf भी टू टाइप के होते हैं, पहला है सुपरपोज्ड अपोजिट और दूसरा है डेकुसेट अपोजिट। तो सुपरपोज्ड अपोजिट में क्या होता है कि इसमें जो अपोजिट Leaf के पेयर होते हैं, याद रखिएगा अपोजिट Leaf के जो पेयर होते हैं वो सेम प्लेन में आपको देखने को मिलते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप डायग्राम ए में देख सकते हैं, जो अपोजिट Leaf के पेयर है वो आपको एक ही प्लेन में एक दूसरे के देखने को मिलेंगे। वहीं हम बात करें डेकुसेट अपोजिट की, तो इसमें जो अपोजिट Leaf का पेयर है ये एक दूसरे के राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मदार है, ठीक है। मदार में अगर आप देखेंगे ये जैसे एक अपोजिट Leaf का पेयर है, इसके जस्ट 90 डिग्री पर आपको दूसरा अपोजिट Leaf का पेयर दिखाई देगा। तो इस प्रकार जो Leaf का अरेंजमेंट है इसे हम डेकुसेट अपोजिट Leaf अरेंजमेंट कहते हैं।
Leaf arrangement का थर्ड टाइप है वर्ल्ड। तो जब एक ही नोड पर ढेर सारी पत्तियां पाई जाती हैं और वो भी एक सर्कुलर मैनर में पाई जाती हैं तो उसे हम बोलते हैं whorled type of leaf arrangement. जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि एक नोड पर आपको ढेर सारी पत्तियां एक चक्र के रूप में दिखाई दे रही होंगी। चलते हैं लीफ से जुड़े हुए अगले टॉपिक की ओर, जो कि है स्टिपुल। तो स्टिपुल क्या होता है, स्टिपुल अगर प्रेजेंट हो एब्सेंट हो तो उसके लिए क्या टर्म यूज़ होता है, तो इन सभी टॉपिक को हम लीफ से जुड़े हुए अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का ये पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।